तो आप लोगों ने ऐसा बिल्कुल ऑब्जर्व किया होगा कि अगर हम एक बटरफ्लाई को ऑब्जर्व करें तो बटरफ्लाई के जो विंग्स हैं वो डिफरेंट डायरेक्शंस में हमें डिफरेंट कलर्स शो करते हैं, ठीक है ना। और आप लोगों ने ये भी ऑब्जर्व किया होगा कि किस तरीके से एक सोप बबल जो बनता है वो डिफरेंट कलर्स को शो करता है। और इसी के साथ साथ आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा कि फुटपाथ के ऊपर अगर कुछ पानी वगैरह पड़ा हुआ है और उस पानी में थोड़ा सा ऑयल गिर जाए, जैसे कि बारिशों के अंदर बहुत ही कॉमन है, तो आप देखेंगे कि वो जो ऑयल पड़ा होगा पानी की सरफेस के ऊपर वो कलर्स शो करेगा। तो ये जो कलर शो हो रहे हैं बबल्स के थ्रू और डिफरेंट एंगल से बटरफ्लाई के विंग्स पे डिफरेंट कलर्स नज़र आ रहे हैं, फुटपाथ पे कलर नज़र आ रहा है due to oil and water, तो याद रखिए इन सब का एक ही रीज़न है और वो है thin film interference. तो thin film interference होता क्यों है, अब ज़रा इस बात को भी देख लेते हैं। आ, देखो फॉर एग्जांपल हमने जो है वो यहाँ पे बनाया हुआ है कि ये है फुटपाथ वाली एग्जांपल ले लेते हैं। ये है फुटपाथ की सरफेस के ऊपर पड़ा हुआ पानी, ठीक है ना, ये आ गया वाटर। और इसी तरीके से इससे ऊपर जो है वो ये जो है thin film है ऑयल की, जो कि पानी के ऊपर बनी हुई है, ठीक है ना, ये हो गई ऑयल फिल्म। और इससे ऊपर जो है वो मौजूद थी एयर, ठीक है। तो अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि लाइट जो है यहाँ से आ रही है, ठीक है, वाइट लाइट, और फिर जब वो इस सरफेस से पहुँचेगी तो कुछ अमाउंट उस लाइट का हो जाएगा रिफ्रैक्ट, यानी कि अंदर की तरफ चला जाएगा, और कुछ हो जाएगा रिफ्लेक्ट, बिल्कुल ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो फॉर एग्जांपल वो जो रिफ्लेक्ट होने वाली रे थी वो हो गई रे वन। अच्छा, अभी जो इंसिडेंट लाइट है उसी के ही दोनों हिस्से हैं। फिर ये वाली जो लाइट अंदर गई थी ऑयल की, ऑयल के अंदर से ट्रेवल करती हुई, फिर वाटर की सरफेस से टकरा कर वापस आई, और वापस आने के बाद दोबारा से हमें मिली यहाँ पर एज अ रे टू। तो ऑलरेडी हम लोग स्टडी कर चुके हैं कि इंटरफेरेंस को ऑब्जर्व करने के लिए दो ऐसी लाइट रेज होनी चाहिए जो सेम फेज में हो, ठीक है, कोहेरेंट हो, मोनोक्रोमेटिक हो। मतलब अब ये जो लाइट है वो एक ही लाइट है और उसी लाइट के दो पार्ट्स बने। जिस तरीके से यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के अंदर दो पार्ट्स बने थे with the help of double slit, और जैसे माइकलसन इंटरफेरोमीटर में दो पार्ट्स बने थे with the help of compensator and with the help of beam splitter, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे जो thin film है ऑयल की, उसकी वजह से हमें मिल गए हैं दो हिस्से एक ही रे के, यानी कि दोनों कोहेरेंट तो होंगी, सेम फेज में होंगी। तो यहाँ से अगर हम ऑब्जर्व करेंगे ऊपर से तो हमें डिफरेंट कलर्स नज़र आएंगे, डिफरेंट कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की वजह से हमें डिफरेंट कलर्स नज़र आएंगे। तो वही जो असरात है जिसकी जो यही वो thin film interference है जिसकी वजह से आप बटरफ्लाई के विंग्स पे इस एंगल से डिफरेंट देखोगे, यहाँ से अलग कलर देखोगे, यहाँ से अलग देखोगे, क्योंकि डिफरेंट जगह पर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरफेरेंस हो रहा होगा। और इसी तरीके से सोप बबल्स के ऊपर डिफरेंट कलर्स का नज़र आना, और जो मैंने एग्जाम्पल दिए हैं यहाँ पे ऑयल ऑन वाटर सरफेस, उस पर भी डिफरेंट कलर्स नज़र आते हैं। तो याद रखिए वो है यही वाला असर, यानी कि thin film interference.
अच्छा, thin film interference के अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर जो होता है वो होता है फेज चेंज ऑफ 180 डिग्रीज, ठीक है। और जब ये आप, अ, फेज चेंज ऑफ 180 डिग्री समझ जाओगे तो फिर आगे वाली जो डेरिवेशन है वो क्लियर हो पाएगी। फेज चेंज ऑफ 180 डिग्री का क्या मतलब है? देखिए, जब लाइट रे टकराती है तो लाइट रे आपको पता है ट्रांसवर्स है इन नेचर, सो वो जाके टकराएगी इस पॉइंट पर, ठीक है। अब देखो ये जो एन वन है ये है एयर, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ अभी सिर्फ एक thin film की ना, ये हो गई एयर फिल्म, ऊपर तो जो है ना एयर मौजूद है, मीडियम जो है ना रेयर मीडियम है, और नीचे मिसाल के तौर पे, उम, सोप बबल है, यानी कि वाटर की सरफेस है कुछ, तो वाटर जो है वो एयर के लिहाज से डेंसर है, ठीक है ना, ये बात याद रखना है। तो ये जो रे टकरा कर वापस जाती है थ्रू डेंसर मीडियम, ये डेंसर मीडियम से टकरा कर वापस जा रही है, तो ये जो, अ, रिफ्लेक्टेड वेव है वो इन्वर्ट हो जाती है। इन्वर्ट से मुराद ये है कि जिस पॉइंट पर अब ये क्रस्ट आ रहा था, अब ट्रफ की बारी थी, लेकिन अगेन वहाँ पर क्रस्ट आ गया, और यही के ट्रफ की जगह पर जब क्रस्ट आ जाता है किसी वेव में तो इसी को कहते, कहते हैं फेज चेंज ऑफ 180 डिग्री। यानी कि तमाम के तमाम वो पॉइंट जहाँ पे क्रस्ट होने चाहिए थे अब ट्रफ होंगे, और जहाँ पे ट्रफ होने चाहिए थे वहाँ पे क्रस्ट होंगे। लेकिन कौन सी वेव में? रिफ्लेक्टेड वेव में। और ऐसा कब होता है? जब कोई भी वेव टकराए किसी डेंसर मीडियम से और टकराने के बाद वापस आए तो उसमें फेज चेंज ऑफ 180 डिग्री होता ही होता है, यानी कि तमाम के तमाम जो क्रस्ट हैं उनकी जगह पर ट्रफ आने लगता है और ट्रफ की जगह पे क्रस्ट आता है। अच्छा, जो रे अंदर गई वो सीधी की सीधी है, रिफ्लेक्टेड वेव बिल्कुल सीधी सीधी नीचे वापस आई, अंदर चली गई रिफ्लेक्ट होकर, और फिर वो इस सरफेस से टकरा कर वापस आई। अब जाहिर सी बात है एन वन है तो ऊपर भी एयर मौजूद थी, तो यहाँ पर भी एयर ही मौजूद है, उसी एयर से टकरा कर ये वापस आ रही है। अच्छा, क्योंकि ये रे टकरा कर वापस आ रही है फ्रॉम रेयर मीडियम, क्योंकि एयर जो है वो हल्का मीडियम है पानी के लिहाज से, तो आप देखें आखिर में अगर एक क्रस्ट आ रहा था तो अब वो क्रस्ट का क्रस्ट ही वापस आ रहा है, ट्रफ नहीं बना वो, ठीक है ना। तो यहाँ पे कोई फेस चेंज नहीं हुआ, जिस फेस के अंदर जा रही थी रे उसी फेस के अंदर वो वापस आ गई। इसी वजह से यहाँ पे मेंशन भी है कि जो रिफ्लेक्टेड वेव है वो इन्वर्ट नहीं हुई है, क्योंकि वो किसी डेंसर मीडियम से टकरा कर नहीं आ रही है, बल्कि वो रेयर मीडियम से टकरा कर वापस आ रही है। और फिर जब ये वापस यहाँ पर आएगी तो आप देख सकते हैं कि जो रिफ्रैक्टिव वेव्स हैं वो तो इन्वर्ट कभी भी होती नहीं है। लेकिन अब सारी बात यह है फेज चेंज ऑफ 180 डिग्रीज होने की वजह से जहाँ पर भी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होना था, यानी कि क्रस्ट के ऊपर क्रस्ट ने आना था, अब ये वाली जो वेव है, ये वाली जो वेव है, इसमें तमाम क्रस्ट की जगह पे ट्रफ आएगा, यानी कि जिन पॉइंट्स के ऊपर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है वहाँ पर अब कंस्ट्रक्टिव नहीं होगा, वहाँ पे कौन सा इंटरफेरेंस होगा, वहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, क्योंकि जहाँ एक्चुअली क्रस्ट को होना चाहिए था वहाँ पे ट्रफ होगा, और जब क्रस्ट पे ट्रफ लाई करेगा तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो जाएगा। तो thin film interference में conditions of constructive and destructive interference reverse हो जाती हैं, और उसका वाहिद जो यहाँ पे रीज़न मैंने आपको समझाया वो ये है कि in thin film interference phase change आ जाता है 180 डिग्रीज का।
ओके, तो वही बात यहाँ पर इस तरीके से समझ लेना है जो कि मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है। जब आप नोट्स में लिखोगे, जब आप अपने पेपर में लिखोगे तो इसी तरीके से लिखोगे। Reflection of light waves, when light waves transverse strike at the boundary of the denser medium, तो क्रस्ट रिटर्न होती है as a trough and trough return होती है एज अ क्रस्ट। इसी तरीके से लिखोगे। There is a change in its phase, phase में चेंज आ जाता है कितने डिग्रीज का, 180 डिग्री का। ये अगर पाथ डिफरेंस के लिहाज से, हाँ अगर पाथ डिफरेंस के लिहाज से कहा जाए तो पाथ डिफरेंस में हाफ लेमडा का फ़र्क आता है। अच्छा, जबकि जब वो स्ट्राइक करती है किसी रेयर मीडियम पे, यानी कि यहाँ पे जब स्ट्राइक कर रही थी तो जो क्रस्ट है वो क्रस्ट के तौर पे रिटर्न होती है, ट्रफ जो है वो ट्रफ के तौर पे रिटर्न होती है, यानी कि कोई चेंज नहीं होता फेज के अंदर। अच्छा जी, the wavelength of light in a medium is change by a factor, ये बात तो कंफर्म है कि भाई बात ये कि जब भी लाइट एंटर करती है किसी और मीडियम में तो उसकी वेवलेंथ में थोड़ा सा डिफरेंस आता है। आ, और फिर वो जो डिफरेंस है वो अभी मैं फॉर्मूले समझाता हूँ। तो अगर लैम्डा उसकी असल वेवलेंथ थी लाइट की एयर के अंदर, ठीक है ना, तो लैम्डा एन जो है वो वेवलेंथ होगी उस मीडियम के अंदर, और उस मीडियम का जिसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बराबर है एन के। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की डिफरेंट वैल्यूज़ हैं तो उनसे हम जो है वो उस मीडियम के अंदर वेवलेंथ को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो लैम्डा एन उस मीडियम में जो भी वेवलेंथ है, लैम्डा एक्चुअल वेवलेंथ है और एन उस मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। और जैसे कि आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल तौर पर बता देता हूँ, एयर के लिए refractive index almost equal to one होता है, गिलास के लिए यही रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बराबर होता है 1.5 के, ठीक है ना, ताकि आप कभी यूज़ करो तो याद रहे। इसी तरीके से वाटर के लिए बराबर होता है 1.33 के लिए, एयर के लिए 1 होता है, गिलास के लिए 1.5 होता है और वाटर के लिए होता है 1.33। तो अगर जो भी वेवलेंथ होगी, अगर फॉर एग्जांपल मुझे गिलास के अंदर मालूम करनी है तो मैं डिवाइड कराऊंगा 1.5 से, अगर जैसे वाटर के लिए डिवाइड करा, वाटर के लिए वेवलेंथ चाहिए तो हम उसको डिवाइड कराएंगे 1.33 से। अच्छा जी, आ, सब अब यहाँ पे स्टडी कर लेते हैं इसी फिगर को। फॉर एग्जांपल ये इंसिडेंट रे जो है वो अंदर की तरफ गई तो उसके दो पार्ट हुए, एक रे वन वन के सीधी सीधी चली गई और यहाँ पे दूसरी रिफ्लेक्ट होने के बाद वापस गई। तो बात यह कि जो रे वन और रे टू में पार्ट डिफरेंस होगा, याद रखिए उसमें रे टू ने ज़्यादा डिस्टेंस कवर करा है, और कितना ज़्यादा डिस्टेंस कवर करा है, अगर गिलास प्लेट की थिकनेस बराबर है टी के, तो एक मरतबा अंदर जाने वाला टी डिस्टेंस एक्स्ट्रा कवर हुआ और एक मरतबा वापस आने वाला टी एक्स्ट्रा डिस्टेंस कवर किया है रे टू ने, ठीक है ना। तो इस वजह से हम यहाँ पे लिखेंगे कि वो जो है पार्ट डिफरेंस वो बराबर हो जाएगा ट्वाइस ऑफ टी के, ठीक है ना। ये समझना है कि जब अंदर गया तो एक्स्ट्रा फासला रे टू ने तय किया कितना टी, और फिर वापस आने में दोबारा से उसने टी डिस्टेंस एक्स्ट्रा कवर कर लिया, तो दोनों रेज में जो पाथ का डिफरेंस होगा, रास्ते का फ़र्क होगा, वो टू टी के यानी कि ट्वाइस ऑफ थिकनेस ऑफ जो भी फिल्म है उसके बराबर होगा।
अच्छा जी, तो फिर कंडीशन निकाल लेते हैं फॉर कंस्ट्रक्टिव interference. तो ये बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, due to the phase change of 180 degree conditions of destructive and constructive interference reverse हो जाती हैं। तो वैसे हमने पढ़ा था कंस्ट्रक्टिव interference में पाथ डिफरेंस एम लैम्डा होता है, बट क्योंकि कंडीशन रिवर्स हो गई है तो path difference for constructive interference हम लिखेंगे m plus half lambda n, lambda n उस मीडियम के अंदर वेवलेंथ, ठीक है जी। तो पाथ डिफरेंस अभी हमने कितना मालूम करा था, पाथ डिफरेंस हमने टू टी मालूम किया था, टू टी पुट करा। नेक्स्ट हमने क्या करा कि लैम्डा एन, लैम्डा एन उस मीडियम के अंदर वेवलेंथ थी जिसका फॉर्मूला मैंने बताया हम किस तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। एक्चुअल वेवलेंथ को डिवाइड कराएंगे आ, जो भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा, और फाइनली एक फॉर्मूला निकल सकता है टू टी एन बराबर आ जाएगा एम प्लस हाफ लैम्डा के। तो ये जो आपको कंडीशन नज़र आ रही है ये है कंडीशन फॉर कंस्ट्रक्टिव interference. इसी तरीके से कंडीशन फाइंड कर लेते हैं ऑफ डिस्ट्रक्टिव interference, और ये भी आप दोबारा से लिखेंगे फेज चेंज 180 डिग्री का हुआ तो conditions for constructive and destructive interference reverse हो जाती हैं। तो एक्चुअल जो पाथ डिफरेंस होना चाहिए फॉर डिस्ट्रक्टिव interference वो होना चाहिए m plus half lambda n, but क्योंकि कंडीशन रिवर्स हो गई हैं तो डिस्ट्रक्टिव interference के लिए हम लिखेंगे path difference m lambda n, lambda, और फिर सबसे पहले पाथ डिफरेंस की जगह पे टू टी आया, लैम्डा एन की जगह पे लैम्डा डिवाइड बाय एन, और फिर उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू टी एन बराबर आ जाएगा एम लैम्डा के। लेकिन ये बात याद रखिए, thin film interference, thin film क्यों कह रहे हैं इस बात पे भी एक याद रखना है आपने कि भाई थिन का वर्ड क्यों आ रहा है। हर लिक्विड सरफेस से ऐसा नहीं होता, सिर्फ उस लिक्विड की सरफेस से ऐसा होगा जिसमें जो फिल्म बनी हुई है, यानी कि जो लिक्विड है उसकी जो थिकनेस है वो कंपेरेबल है हमारी जो वेवलेंथ है लाइट की, उससे कंपेरेबल होगा, यानी कि बहुत छोटा होगा, तब जाके आप देख सकते हो कंस्ट्रक्टिव या डिस्ट्रक्टिव interference, यानी कि जो thin film interference के तौर पर हमें नज़र आता है। वो ऐसी लिक्विड जिनकी फिल्म, वो फिल्म कहलाएंगे नहीं, वो कहलाएंगे लिक्विड का एक पोर्शन है जो कि अच्छा खासा बड़ा है, तो उससे आप thin film interference ऑब्जर्व नहीं करोगे। जैसे कि मिसाल के तौर पे सिर्फ एक गिलास जिसके अंदर पानी भरा हुआ है उसमें आप कभी भी thin film interference नहीं देखोगे, लेकिन सोप बबल में देखोगे, क्योंकि सोप बबल की जो थिकनेस है वो कंपेरेबल है हमारी वेवलेंथ ऑफ लाइट के। Newton's rings से मुराद है एक सर्कुलर interference पैटर्न, ठीक है। जो interference का पैटर्न था ना, dark bright dark bright fringes, बिल्कुल वैसा ही, लेकिन इस मर्तबा ये जो सर्कुलर फ्रिंजेस हैं वो हैं सर्कुलर। इस वजह से मैं क्या कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि सर्कुलर interference पैटर्न, उसको हम Newton's rings कहते हैं। और ये कब हमें मिलते हैं, कब ऑब्टेन होते हैं, जब thin film interference होता है, और thin film interference होता है due to the thin film of air, air की thin film की वजह से। और कहाँ पाई जाती है ये thin film, ये पाई जाती है between a glass plate and a plano convex lens, यानी कि अगर एक ग्लास प्लेट के ऊपर एक प्लानो कॉन्वेक्स लेंस को रख दें तो दरमियान में एक ऐसा पोर्शन बनेगा जहाँ पे दोनों के दरमियान में मौजूद होगी एयर। तो उस एयर फिल्म, उस एयर की thin film की वजह से जब लाइट इंटरफेरेंस करेगी, यानी कि वो दो पार्ट्स में ब्रेक होगी और thin film interference होगा, जो कि लास्ट लेक्चर में उन्होंने डिस्कस भी करा था, तो नतीजे में जो हमें इंटरफेरेंस पैटर्न मिलते हैं वो मिलते हैं सर्कुलर, और इन इंटरफेरेंस पैटर्न को हम कहते हैं Newton's Rings. ठीक है, तो पहले ये देख लो कि बनते किस तरीके से हैं, फिर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ड्राइव करेंगे expression for nth dark fringe के लिए और nth bright fringe के लिए।
तो सबसे पहले देख लो कि जैसे कि मैं बता रहा हूँ ना, ये जो नीचे रखी हुई है ये है ग्लास प्लेट, ठीक है ना, ये आ गई ग्लास प्लेट। इसके ऊपर हमने एक प्लानो कॉन्वेक्स लेंस रख दिया। अच्छा, प्लानो कॉन्वेक्स लेंस की खास बात ये है कि वो एक तरफ से प्लेन होता है और एक तरफ से वो होता है कॉन्वेक्स, ठीक है। तो हमने क्या करा कि वो ये वाली जो साइड थी ना, इसको यहाँ पे नीचे रख दिया। तो आप देखोगे ग्लास प्लेट और उसके दरमियान में ये जो पोर्शन है ना, ये ये पूरा पोर्शन और ये जो पोर्शन है, यहाँ पर एयर मौजूद होगी और एयर की एक thin film होगी। जाहिर सी बात है इतना ज़्यादा थिकनेस नहीं हो सकती प्लानो कॉन्वेक्स लेंस और ग्लास प्लेट के दरमियान में, बट वो होगी एयर फिल्म और बहुत ही ज़्यादा थिन होगी, ठीक है। अब क्या होगा, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ कि लाइट अगर यहाँ से एंटर होगी, फॉर एग्जांपल लाइट यहाँ से एंटर हो रही है, तो फिर क्या होगा, लाइट दो पार्ट्स में ब्रेक होगी, ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी, ठीक है, और उसके बाद क्या होगा कि इसका कुछ पार्ट जो है वो thin film में रिफ्लेक्ट होगा, वो रिफ्लेक्ट होके फॉर एग्जांपल यहाँ कहीं पर पहुँच जाएगा और फिर वो यहाँ से वापस आएगी। तो देखो हमने thin film interference के अंदर पढ़ा था कि जब लाइट एक ही लाइट है, मतलब एक ही कलर है उसका, और फिर जाहिर सी बात है वो एक ही सोर्स से आ रही है और वो दो पार्ट्स में ब्रेक हो जाएगी, तो फिर हम इंटरफेरेंस पैटर्न को ऑब्जर्व कर सकते हैं क्योंकि दोनों कंडीशंस फुलफिल हो जाती हैं। मतलब ये कि लाइट मोनोक्रोमेटिक तो होगी ही होगी क्योंकि एक ही सोर्स से आ रही है, कलर सेम होगा, वेवलेंथ सेम होगी, और दूसरी बात ये कि सेम फेज में भी होगी क्योंकि जो हिस्ट्री होगी उन दोनों रेज की वो सेम है, because they are the part of that single wave. और सारी बात यह है कि यहाँ पे जो इंटरफेरेंस पैटर्न है वो सर्कुलर क्यों बन रहा है, तो वो सर्कुलर इस वजह से बनता है क्योंकि आप देखो कि जो यहाँ पर एयर फिल्म की थिकनेस है वो कोई यूनिफॉर्म थिकनेस नहीं है, बल्कि यहाँ पर सेंटर में देखो तो थिकनेस जीरो के बराबर है, और जैसे जैसे हम जाते जा रहे हैं साइडों की तरफ वैसे वैसे थिकनेस क्या होती चली जा रही है, इंक्रीज होती जा रही है। तो नतीजे में ना यहाँ पर ऊपर से देखने पर ऊपर से देखने पर हमें जो इंटरफेरेंस नज़र आएगा इस प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस के अंदर वो नज़र आएगा सर्कुलर, ठीक है। तो अभी मैंने लाइट है उसको थोड़ा डार्क करके बताता हूँ। जो हमें Newton Rings नज़र आते हैं वो कुछ इस किस्म के नज़र आते हैं, यानी कि बिल्कुल ये जो सेंट्रल पार्ट है ये सेंट्रल पार्ट हमें डार्क नज़र आता है और फिर dark bright dark bright alternate fringes बनते हैं, और यही जो ऑल्टरनेट फ्रिंजेस हैं इन्हीं को हम कहते हैं Newton Rings. बस डिफरेंस सिर्फ इतना है कि यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के अंदर वो जो है वो बिल्कुल सीधे सीधे फ्रिंजेस थे, एक पैटर्न था, और यहाँ पर वो फ्रिंजेस की फॉर्म में नहीं है बल्कि वो हैं रिंग्स की फॉर्म में, ठीक है ना। तो अब आ जाते हैं, समझ लेते हैं कि हम जो ड्राइव करने वाले हैं उसको मैं थोड़ा सा सिंपल डायग्राम में बना देता हूँ। फॉर एग्जांपल यही वाली डायग्राम को यहाँ पर बना रहे हैं, आ, कुछ इस तरीके से बना रहे हैं कि आप ये देख लीजिए कि ये जो लेंस है plano convex lens for example, इधर से लेकर और ये जो है ना ये प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस ये ऐसे करके रखा हुआ है और नीचे की तरफ है ग्लास प्लेट, यानी कि आप समझ लीजिए जो थिकनेस होगी, मैक्सिमम थिकनेस होगी एयर फिल्म की, वो बराबर होगी टी के, ठीक है। और इसी के ऊपर हमें रिंग बने हुए नजर आ रहे हैं, ये देखो बिल्कुल इसी के ऊपर यहाँ पर हमें रिंग बने हुए नजर आ रहे हैं इस तरीके से। तो फॉर एग्जांपल हम ये इस पॉइंट तक का जो है ना ये वाला रिंग, ये वाला रिंग कंसिडर कर रहे हैं, तो इस रिंग का जो रेडियस होगा उसको हम शो कर देंगे स्मॉल आर से। यहाँ पे भी मैंने दिखाया इस डायग्राम के अंदर, और यहाँ पे भी हम ये कह रहे हैं कि उसको हम किससे शो कर रहे हैं, स्मॉल आर से। और फिर वो जो रिंग बन रहा है उसका रेडियस पॉइंट बी से लेके पॉइंट ई तक भी आर के बराबर होगा और पॉइंट बी से डी तक भी आर के बराबर होगा, ठीक है। और ये लेंस जो है प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस, ये यकीनन किसी ना किसी एक बड़े स्फीयर का ही पार्ट होगा, स्फेरिकल है तो किसी ना किसी बड़े स्फीयर का पार्ट होगा। तो उस स्फीयर का जो रेडियस है, यानी कि फॉर एग्जांपल पॉइंट ओ से लेके सी तक का, ये हो गया उसका कैपिटल आर। कैपिटल आर का मतलब होता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। और याद रखिए चाहे डिस्टेंस आप ओ से सी तक का मेजर करें या ओ से ए तक का मेजर करें, दोनों ही किसके बराबर होंगे, दोनों ही बराबर होंगे आर के। और इसी तरीके से आप डिस्टेंस मेजर करें बी से ई तक का या डिस्टेंस मेजर करें बी से डी तक का, ये दोनों के दोनों किसके बराबर होंगे, ये बराबर होंगे स्मॉल आर के। स्मॉल आर क्या है, radius of that Newton ring, उस न्यूटन रिंग का रेडियस है uh, जिसको हम फिलहाल ऑब्जर्व कर रहे हैं। और जो एयर फिल्म की थिकनेस है वो ए से लेके बी तक भी उतनी होगी, या इस तरफ से समझ लो ई से लेके एफ तक भी उतनी होगी। और मैक्सिमम थिकनेस जो है उसको हमने क्या नाम दे दिया, उसको हमने नाम दे दिया है टी का। अब सारी बात यह है कि हमें इस इस डायग्राम को यूज़ करते हुए पोजीशंस फाइंड करनी है, रेडियस फाइंड करना है ऑफ एंथ डार्क या एंथ ब्राइट फ्रिंज के लिए, ठीक है। तो इसी ये वाली जो फिगर है इसी को हम कंटिन्यू करते हैं आगे। आ, हम यहाँ पे एक ज्योमेट्रिकल थ्योरम इस्तेमाल करने वाले हैं जिसके मुताबिक जो प्रोडक्ट होता है इंटरसेप्ट्स ऑफ इंटरसेक्टिंग कॉर्ड्स, अगर दो इंटरसेक्टिंग कॉर्ड्स हैं तो उनके इंटरसेप्ट्स के जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं, ठीक है ना। और वो क्या होते हैं, equal to the product of section of the diameter, जो डायमीटर के सेक्शन होते हैं उसी पे डिपेंड करते हैं। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट रिवाइज कर लो कॉर्ड का और डायमीटर का। अगर कोई सर्किल होता है तो वो कॉर्ड जो कि सेंटर से पार्ट होती है वो डायमीटर कहलाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये आ गया डायमीटर, डायमीटर को कोई नाम दे देते हैं, लेट से डायमीटर को नाम दे देते हैं ए और बी का, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हो गया डायमीटर ए बी, ठीक है। फिर यहीं पर ही कहीं पे कॉर्ड आ जाएगा, ये आ गया कॉर्ड। कॉर्ड के पॉइंट को नाम दे देते हैं, लेट से ये हो जाएगा सी एन डी, और जहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं यानी कि सेंटर वाला पॉइंट, इसको हम नाम दे देंगे ई का, ठीक है। अब देखो लिखा हुआ क्या है, जो ज्योमेट्रिकल थ्योरम है उसके मुताबिक जो प्रोडक्ट है इंटरसेप्ट्स ऑफ इंटरसेक्टिंग कॉर्ड, जो इंटरसेक्टिंग कॉर्ड्स है उसके इंटरसेप्ट्स, इंटरसेप्ट्स यानी कि उसके जो दोनों सेक्शन बने यानी कि सी से ई तक का, तो इस थ्योरम के मुताबिक अगर सी से ई तक का डिस्टेंस मेजर करें और इसका प्रोडक्ट लें दूसरे वाले इंटरसेप्ट के डिस्टेंस यानी कि
डी से ई तक के डिस्टेंस के, ठीक है। तो ये हमेशा हमेशा बराबर आता है इन दोनों का प्रोडक्ट डायमीटर के सेक्शंस के। और डायमीटर का सेक्शन क्या बना है, डायमीटर का एक सेक्शन बन गया ए से ई तक का। तो याद रखो ये पूरा का पूरा जो डिस्टेंस है वो किसके बराबर आएगा, बराबर आएगा ए से ई तक का पोर्शन, और इसका प्रोडक्ट होगा डायमीटर के दूसरे सेक्शन से। डायमीटर का दूसरा सेक्शन क्या है, डायमीटर का दूसरा सेक्शन है बी से लेके ई तक का। तो यहाँ पे हम लिख देंगे बी इंटू बी से लेके ई तक का। तो याद रखिए ये ज्योमेट्रिकल थ्योरम है जिसको यहाँ पर अब, अब हम अपनी फिगर के ऊपर अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है जी। तो अब हमारी फिगर के मुताबिक देख लीजिए, यहाँ पर जो डायमीटर है वो डी से लेके ई तक का है और इंटरसेक्टिंग पॉइंट बी है, और जो सॉरी ये जो कॉर्ड है वो डी से बी और फिर बी से ई है, जबकि जो डायमीटर है वो है सी से लेके ए तक का, ठीक है। और उसके जो पार्ट्स बने वो एक पार्ट बना सी से लेके बी तक का और दूसरा पार्ट बना बी से लेके ए तक का। तो फिर हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं B into E into D into B, यानी कि बी से ई तक का डिस्टेंस, बी से ई हो गया यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस, और फिर डी से बी हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक का, यानी कि ये हमारे जो कॉर्ड है, इंटरसेक्टिंग कॉर्ड है, उसके इंटरसेप्ट्स के प्रोडक्ट हैं। और वो किसके बराबर होता है, वो बराबर होता है product of section of diameter. तो डायमीटर का सेक्शन क्या बना, एक बना ए से लेके बी, वो आ गया इधर, और दूसरा क्या बन गया, दूसरा बन गया बी से लेके सी तक का, वो आ गया इधर, ठीक है। अब थोड़ी सी वैल्यूज पुट करते हैं। वैल्यूज पुट करेंगे तो देखो बी से ई तक का डिस्टेंस तो हमें पता है किसके बराबर है, आर के बराबर है, और डी से बी तक का डिस्टेंस भी आर के बराबर है, तो आर इंटू आर आ जाएगा। अच्छा जी, अब क्या है, ए से लेके बी तक का डिस्टेंस चाहिए, तो ए से लेके बी तक का डिस्टेंस भी ऑलरेडी हम बता चुके हैं, जो कि एफ से ई तक का बराबर है, वो है टी। जबकि ये जो बी से सी तक का डिस्टेंस है ना, ये हमें फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे फाइंड करना पड़ेगा, देखो मैंने आपको बताया ओ से लेके सी तक हो गया एक आर, और ओ से लेके ए जो डिस्टेंस है ये हो गया दूसरा आर। तो समझ लो टोटल कितने आर हो गए, टू आर हो गए। इस टू आर डिस्टेंस में से अगर मैं ये वाला डिस्टेंस माइनस कर दूं, ठीक है ना, ये वाला डिस्टेंस क्या है, ये वाला डिस्टेंस बराबर है टी के, तो हमें बाकी का डिस्टेंस मिल जाएगा। बाकी का डिस्टेंस हो जाएगा मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का, तो ये जो डिस्टेंस होगा ये बराबर होगा टू आर माइनस टी के, क्योंकि हमें डिस्टेंस चाहिए बी से सी तक का। तो बी से सी तक कैसे आ सकता है, टोटल डिस्टेंस टू आर है, उसमें से टी माइनस कर देंगे तो ये बाकी का डिस्टेंस बचेगा। दैट्स वाई बी से सी तक का फासला हो जाएगा टू आर माइनस टी के बराबर। और फिर जब हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो ये टू आर टी आ जाएगा, माइनस टी का स्क्वायर आ जाएगा। और ये बात याद रखनी है कि जो थिकनेस ऑफ एयर फिल्म है ये बहुत ही कम है, जाहिर सी बात है एक प्लेनो कॉन्वेक्स लेंस और ग्लास प्लेट के दरमियान में तो थिकनेस तो ज़्यादा नहीं होगी, और thin film ही स्टडी कर रहे हैं हम लोग, तो टी इतना स्मॉल है कि हम उसको निगलेक्ट कर देंगे, टी स्क्वायर की वैल्यू को निगलेक्ट कर देंगे, टी स्मॉल है लेकिन इतना स्मॉल नहीं है कि टी को निगलेक्ट कर दें, लेकिन हाँ छोटी वैल्यू का स्क्वायर करें तो वो और छोटी हो जाती है, so it can be neglected. हमने टी स्क्वायर को निगलेक्ट कर दिया तो आर स्क्वायर बराबर आ गया टू आर टी के।
यहाँ से हम टी की वैल्यू को अलग करेंगे तो बराबर आएगा R square upon two radius of curvature वाला कैपिटल आर। ये हो गया हमारी इक्वेशन नंबर वन। इस वैल्यू को याद रखना है, थिकनेस की वैल्यू को, इसको हम आगे पुट करेंगे for radius of nth and nth dark and bright ring. सबसे पहले कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है तो ब्राइट रिंग बनता है। देखते हैं conditions for constructive interference in thin film. Thin film में आपको मैंने बताया था एक्चुअली कंस्ट्रक्टिव के लिए एम लेमडा के बराबर होता है, बट thin film interference के अंदर ड्यू टू फेज रिवर्सल जो 180 डिग्री का फेज चेंज होता है तो conditions of constructive and destructive interference reverse हो जाती हैं। अगर वो लेक्चर नहीं देखा तो पहले वो लाजमी तौर पे देख लेना thin film interference का, ताकि समझ में आए कि क्यों कंडीशंस को हम रिवर्स करते हैं। तो उसमें ही हमने thin film में ड्राइव किया था फार्मूला टू टी एन बराबर आता है एम प्लस हाफ लेमडा के बराबर। यह है conditions for constructive interference in thin film interference. अब टी की वैल्यू ऑलरेडी हम लोगों ने मालूम की थी, कितनी वैल्यू थी, वो वैल्यू थी बराबर R square divide by two R, तो वो वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे टी की जगह पर, तो हो जाएगा putting value of T from equation number one R square upon two R, two से टू कैंसिल, तो यहाँ पे आ गया R square M plus half lambda. N जो है वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ एयर बराबर होता है वन के, दैट्स वाई टू से टू कैंसिल और एन की जगह पे हमने वन पुट करा तो लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ यहाँ पे आर स्क्वायर बचा और ये कैपिटल आर इस तरफ जाके हो जाएगा मल्टीप्लाई, सो दैट्स वाई ये बन गया M plus half lambda R. और क्योंकि हमें वैल्यू चाहिए आर की तो आर का आंसर आ जाएगा under root M plus half lambda R के। अब आप याद करो एम क्या था, एम था एक इंटीजर जो कि zero one two three four something कुछ भी हो सकता है। लेकिन अगर हमसे कहा जा रहा है कि आप nth ड्राइव करें, nth यानी कि एन में जीरो तो नहीं बोल सकता ना, मुझसे अगर पूछा जाएगा तो ये पूछा जाएगा पहला डार्क फ्रिंज, दूसरा डार्क फ्रिंज, तीसरा, मुझसे जीरो डार्क फ्रिंज थोड़ी पूछा जाएगा या ब्राइट फ्रिंज थोड़ी पूछा जाएगा। तो इस वजह से याद रखो हम इस एम को कन्वर्ट करेंगे एन में। याद रखो जब एन वन के बराबर होता है तो एम होता है जीरो, ठीक है। जब हम पहले रिंग की बात करेंगे तो पहले रिंग के लिए हमें एम को जीरो पुट करना पड़ेगा, तो एम को जीरो पुट करेंगे तो हमारे पास एक वैल्यू बन सकती है कि एन बराबर होगा एम प्लस वन के, यानी कि जो नंबर ऑफ रिंग होता है वो हमेशा एम से एक ज़्यादा होता है। जाहिर सी बात है पहले रिंग के लिए जो एम होगा वो ज़ीरो ही होगा, ठीक है। तो इस वजह से अगर मुझे उसको एन में कन्वर्ट करना है तो मैं लिख सकता हूँ ज़ीरो प्लस वन, यानी कि एन बराबर हो जाएगा वन के। और अगर यहाँ से एम की वैल्यू को अलग करें, क्योंकि हम नहीं चाह रहे कि एम की फॉर्म में हो, हम चाह रहे हैं आंसर एन की फॉर्म में हो, तो एम की जगह पे हम क्या पुट कर सकते हैं, एन की जगह पे हम पुट करते हैं, कर सकते हैं एन माइनस वन। और अगर यहाँ पर मैं पुट करूँगा एन माइनस वन तो देखो क्या बनेगा, यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी एम की जगह पे एन माइनस वन और माइनस वन के साथ लिखा हुआ है यहाँ पे प्लस का वन अपॉन टू, तो माइनस का वन और प्लस का हाफ, ये हो जाता है माइनस का हाफ। दैट्स वाई अगर एन की फॉर्म में लिखेंगे फॉर nth ब्राइट रिंग तो ये बन जाएगा एन माइनस हाफ और बाकी वैसे लिखा हुआ है लैम्डा आर के बराबर, और ये हो गया nth ब्राइट रिंग। अगर मुझे nth ब्राइट रिंग का रेडियस चाहिए तो मैं ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करूंगा। और nth का मतलब समझ गए ना, पहले रिंग के लिए एन की जगह पे वन पुट करना है, दूसरे रिंग के लिए टू पुट करना है, तीसरे रिंग के लिए थ्री, यानी कि जीरो से स्टार्ट नहीं करना। अगर एम लिखा होता तो फिर हम जीरो से स्टार्ट करते हैं। इसी तरीके से मालूम कर लेते हैं रेडियस ऑफ डार्क रिंग। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस का मतलब डार्क रिंग बनेगा और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की जो कंडीशन थी उसको पढ़ चुके हैं thin film interference में। Two T N is equal to M lambda के बराबर होती है। दोबारा टी की वैल्यू पुट करेंगे, R square upon two R, two से टू कैंसिल, एन की जगह पे अगेन वन पुट करा हमने, ठीक है, और यहाँ पर आर स्क्वायर की वैल्यू अलग करी तो क्या बराबर आ गया एम लैम्डा आर, और जब आर की वैल्यू निकालेंगे तो ये आ जाएगा एम लैम्डा आर होल रूट, ठीक है, अंडर रूट में आ जाएगा एम लैम्डा आर के बराबर। अब यहाँ पे एक बात है, बात यह है कि डार्क रिंग के केस के अंदर पहला डार्क रिंग जो फर्स्ट डार्क रिंग है जिसके लिए एम जो है वो एम होगा, बिकॉज अगर मैं एम की जगह पे ज़ीरो पुट कर दूं तो आर तो ज़ीरो आ जाएगा, यानी कि होगा ही नहीं, ठीक है। इस वजह से यहाँ पर हम इसको एन में कन्वर्ट नहीं करेंगे जैसे कि हमने ब्राइट रिंग के लिए किया था, क्योंकि वजह यह है कि अगर मैं यहाँ पे एम की जगह पे ज़ीरो पुट कर दूँ तो ये तो रेडियस ही ज़ीरो हो जाएगा, तो रेडियस ज़ीरो हो जाएगा तो लॉजिक नहीं है। बात यह है कि अगर मुझे पहले डार्क रिंग का रेडियस चाहिए, सेंट्रल स्पॉट तो डार्क होता ही है, वो बात तो कंफर्म है, क्योंकि सेंट्रल स्पॉट में thin film है ही नहीं, जब thin film नहीं है तो thin film interference नहीं है, सेंट्रल रिंग तो होगा ही डार्क, ठीक है, तो ये बात तो कंफर्म है। बट क्योंकि हमें रेडियस मालूम करना है तो पहले डार्क रिंग के लिए हम एम की जगह पे वन पुट करेंगे और फिर दूसरे के लिए टू पुट करेंगे, तीसरे के लिए थ्री पुट करेंगे। तो इस वजह से फॉर डार्क रिंग हमें उसको एन में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सेम फार्मूला ही इस्तेमाल हो सकता है।